नमस्कार दोस्तों क्लास एट महारा स्टेट बूर्ड मैतेमेटिक्स चप्ट नुमबर सेवन वैरियेशन प्रेक्टिस एट 7.3 तो प्रेक्टिस एट शुरू करने से पहले आप सभी कौन रूद है कि चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक शेर करें और बिल आइकन प्रेस करे जिससे कि आपके आने वाले जो वीडियोस हैं उनके नोटिफिकेशन आपको मिल जाएं तो कौशन नुमबर बन है वीच आप दो फोलिंग और इनवर्स वैरियेशन तो उसमें फिस्ट है नंबर आफ वर्कर्स ओन जाब एंड टाइम टेकन बाय देम टो कंप्लिट जाब तो जब नुमबर आफ वर्कर्स इंक्रीज होंगे तो जॉब तो वही है अगर नुमबर आफ वर्कर्स ज्यादा होंगे तो जो टाइम लगने वाला है वो कम लगने वाला है अगर नुमबर आफ वर्कर्स कम होगे तो टाइम जो है वो ज्यादा लगेगा तो यहां पर इन number of workers increases, time decreases, then it is a inverse variation, question number 2 देखे, number of pipes of the same size to fill a tank and the time taken by them to fill the tank, अब अगर हमें tank fill करना है, और tank fill करने के लिए number of pipes, pipes की संख्य जो है, अगर ज्यादा हो गई, increase हो गई, तो tank fill करने के लिए हमें कम समय लगेगा, तो यहाँ पे भी inverse variation होगा, तो हमें लिखना है, it is an inverse variation, देखे, और एक बार मैं आपको revise गर दूं की inverse variation क्या होता है, अगर एक variable की value increase हो रही हो, तो दूसरी variable की value decrease हो रही होनी चाहिए, और एक variable की value अगर decrease हो रही है, तो टाइम जो हो ज़्यादा लगेगा इंक्रिज होगा अब नेक्सट प्वेशन है पेड्री इन टैंक वेह इकल आप देखिए पेड्री जो टैंक में फिल हो रहा है और उसकी कोस्ट जितना ज्यादा पेड्रोल फिल होगा उसकी कोस्ट उतनी ही ज्यादा बढ़ जाएगी तो यहां पे एक value increase तो दुसरी भी increase तो दोनों increase हो रही है हो तो यह inverse variation नहीं होता है यह direct variation होता है तो हमें लिखना है it is not an inverse variation next question is area of a circle and its radius अब देखें radius अगर increase हो रही हो तो जो area है उसे cover होने वाला उस circle से तो वो भी increase होता रहेगा तो यहां पे एक value increase तो दुसरी भी increase हो रही है तो यहां पे direct variation होगा, inverse variation नहीं होगा तो हमें लिखना है it is not an inverse variation next question देखें, question number 2 if 15 workers can build a wall in 48 hours how many workers will be required to do the same work in 30 hours तो यहां पे जो time और number of workers इन में देखें number of workers अगर increase होगे तो जो time लगने वाला है एक काम करने के लिए same work, वही काम करना है number of workers increase होगे तो time जो हो कम लगेगा अगर time, मतलब number of workers कम होगे तो time जो हो ज़्यादा लेगा तो यहां पे inverse variation है तो let number of workers n and time taken by them is equal to t तो हम यहां पे ऐसे लिख सकते हैं कि time taken by the number of workers t is inversely proportional with number of workers n यह n is inversely proportional with time तो यहां पे proportionality अगर साथ सिंबॉल निकाल दें तो t is equal to k divided by n तो n into t n into t is equal to k होगा तो n into t is equal to k अब यहां पे एक condition दी गई है कि if 15 workers can build wall in 48 hours तो n की value 15 है when n is equal to 15 then time taken t is equal to 48 तो हम यहां पे n into t यहां पे यह दोन value लिखनी है तो 15 into 48 is equal to k तो 48 को हमें 15 से multiply करना है 15 8 जा 1 20 बॉरो 12 15 4 जा 60 प्लस 12 7 22 720 तो यहां k की value आ गई 720 तो हमें लिकना है k is equal to 720 तो equation of variation हो गया n into t is equal to 720 अब हमें n की value अगर पता है तो हम t की value और t की value पता है तो हम n की value find कर सकते हैं तो यहां पर पूचा गया की how many workers will be required to do the same work in 30 hours तो time 30 hours है तो हमें number of workers find करना है तो यहां पर n into 30 is equal to 720 तो 720 को हमें 30 से divide करना है तो n is equal to 720 divide by 30 एक एक जरो cancel होगा 32 जा 6 बॉरो यहां पर remainder 1, 12, 3, 4 जा 12 तो हमें 24 workers की जरूरत होगी तो question number 3 देखिए 120 bags of half liter milk can be filled by a machine within 3 minutes find the time taken by a machine to fill such 1,800 bags अब देखिए number of bags number of bags अगर जादा हो गए तो उनको fill करने के लिए जो time लगेगा वो जो time है वो जादा लगेगा अगर number of bags कम है तो कम time लगेगा तो यहां पर it is a direct variation यहां पर direct variation है तो direct variation है तो इसको हम लिखेंगे कि यन is directly proportional to T तो यन is equal to proportional to sign हटाने का बाद K into T तो यन को हमें T से divide करना है यन divided by T is equal to K के अब के की वैली फाइंड करनी है तो यहां पर एक condition दी गई है 120 bags है तो number of bags 120 त्री मिनिट में यह फिल हो जाता है तो time हमें 3 मिनिट दिया गया है तो यन by 120 divided by 3 is equal to K तो यहां पर K की वैली होगी 40 K की वैली 40 है तो अभी equation होगा यन by T is equal to 40 अब पूछा गया है कि 1800 such bags देखें 1800 जो bag है उनको फिल करने के लिए कितना time लगीगा तो number of bags 1800 तो 1800 divided by time T is equal to 40 अब 40 को यहां left side में denominator यह right side में तो 1800 divided by 40 तो T is equal to यह दोनों 0 cancel 4 से divide करो 4 जा 16, 4 जा 5 जा तो 45 मिनिट जो है वो लगने वाले हैं तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों last question है question number 4 वो आप गर में solve कर सकते हैं easily car के speed देगी है और जो time है speed और time में inverse variation होता है तो inverse variation का concept यूज करके हमें वो question solve करना है टीक है thank you दोस्तों हईट करना है कर अव्यकिन मेंन कर दो lasा